आज हम लोग बात करेंगे Dream11 के बारे में। कितने पॉइंट्स बनाने पर कितना पैसा मिलता है, बहुत सारे लोगों का सवाल है। ये बात बिल्कुल सच है कि भाई आप मैच जीतते हो या हारते हो वो डिपेंड करता है आपके पॉइंट्स पर, लेकिन पूरी तरह से जो है आप कैलकुलेशन करोगे पॉइंट्स के आधार पर कि आपको कितना पैसा मिलेगा, वो पूरी तरह से वो सही नहीं है। इसको समझाने के लिए जो है हम आपको जो है ना एक बेहतरीन चीज़ बताने वाले हैं, उसको थोड़ा समझ लीजिए। पहले मैं Dream11 एप्लीकेशन को ओपन करता हूं। देखिए मैं जो बता रहा हूं उसको देखिए और समझिए, नहीं तो फिर ज़िंदगी भर ये चीज़ आपको समझ में नहीं आएगा। ठीक है, ऊपर मेनू है, इसको क्लिक करना है। फिर यहाँ पर how to play है, how to play के ऊपर में क्लिक करना है आपको। बहुत सारे यहाँ पर खेल हैं तो हम क्रिकेट को ले लेते हैं। क्रिकेट के अंदर में जाइए यहाँ पर और देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है फैंटेसी पॉइंट सिस्टम, मतलब कि क्रिकेट में पॉइंट्स आपको कैसे मिलता है पहले उस चीज़ को समझ लीजिए, वो बहुत ज़रूरी है। फिर मैं आपको आगे बताता हूँ होता क्या है। जैसे कि यहाँ पर बहुत सारे हैं, T twenty, OD, test, T ten, तो सब का नहीं देखते हैं, समय बचाने के लिए केवल टी ट्वेंटी के बारे में बात करते हैं फिलहाल। एक चीज़ समझ लीजिएगा तो फिर इसके माध्यम से सारा कुछ समझ में आ जाएगा। टी ट्वेंटी में यहाँ पर देख सकते हो रन का जो है आपको एक पॉइंट मिलता है, बाउंड्री बोनस एक पॉइंट सिक्स बोनस जो है आपका दो मिलता है, तीस रन बोनस जो है चार मिलता है। तो जो जो एक्टिविटी आप करते हो क्रिकेट में उसके आधार पर आपको पॉइंट मिलता है। थोड़ा सा नीचे अगर आप जाओगे तो यहाँ देखिए लिखा हुआ है बॉलिंग पॉइंट, तो यहाँ बॉलिंग से रिलेटेड पॉइंट मिलता है। विकेट पर पच्चीस, बोनस एलबीडब्ल्यू आठ पॉइंट, थ्री विकेट चार पॉइंट, चार विकेट बोनस आठ आठ पॉइंट। तो जो जो एक्टिविटी कर रहे हो सबका पॉइंट मिलता है। फील्डिंग पॉइंट है यहाँ पर, फील्डिंग का भी मिलता है। देखिए कैच का आठ पॉइंट, तीन कैच का चार पॉइंट, स्टंपिंग बारह पॉइंट। तो ये पूरा जो है यहाँ पर पॉइंट सिस्टम आपको बताया गया है कि अगर क्रिकेट खेलोगे तो कौन कौन से एक्टिविटी करोगे तो कितना पॉइंट आपको मिलेगा। ठीक है, तो इस चीज को आपको अच्छे से समझ जाना है। अब देखिए मैं एक दूसरा चीज दिखाता हूं आपको। यहाँ पर बैक चलते हैं तो कोई मैच यहाँ पर ओपन करते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखो लिखा हुआ है Vivo IPL Delhi Capital Sunrisers Hyderabad, तो यहाँ पर इसको ओपन करते हैं। ठीक है ना, इसको ओपन यहाँ कर लेते हैं। यहाँ पर बहुत सारे मेगा कॉन्टेस्ट हैं जिसको ज्वाइन करके आप जो है जीत कर इसमें प्राइज जीतते हो। प्राइज बोलने का मतलब कैश मनी, जो कि आप अपने बैंक अकाउंट में भी ले सकते हो। तो एक कोई भी एक मैच हम इसमें पकड़ लेते हैं। मैच जो है मैच तो है, लेकिन मैच के अंदर ये कॉन्टेस्ट है। ठीक है, इस चीज में कंफ्यूजन मत करना आप। ये आपको है कॉन्टेस्ट, प्राइज पूल है दो लाख। ठीक है, और यहाँ पर आपका जो है चौबीस स्पॉट है जिसमें बीस स्पॉट लेफ्ट है, मतलब बीस चौबीस टीम इसको ज्वाइन कर सकता है। इसको ओपन करते हैं हम लोग, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि यहाँ पर अगर रैंक एक आता है तो आप जो है एक लाख रुपए जीत जाते हो। दो से ग्यारह आता है रैंक तो आपको दस हजार रुपया मिलता है प्रत्येक प्रत्येक व्यक्ति को। तो यहाँ पर जो है मैं आपको बता दूं कि अब आप टीम बनाओगे इस मैच में, ठीक है ना, आप जो है ये टीम बनाओगे, ये तो आपका कॉन्टेस्ट मैंने दिखाया, लेकिन इसमें आपको टीम बनाना पड़ेगा इसको ज्वाइन करने के लिए, ठीक है। यहाँ देखो नीचे में क्रिएट टीम का ऑप्शन है, आपको टीम अपना सबसे पहले बनाना पड़ेगा। टीम बनाने के लिए आपको ग्यारह प्लेयर जो है सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। यहाँ से ग्यारह प्लेयर आपको सिलेक्ट करना होगा सबसे पहले। तो यहाँ पर मैं एक चीज बताना चाहता हूँ जो कि जानना आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप अपना टीम बनाते हो तो ग्यारह प्लेयर आप सिलेक्ट करते हो, आपको बेस्ट प्लेयर सिलेक्ट करना होता है। क्यों? क्योंकि जितना अच्छा प्लेयर होगा उतने अच्छा वो परफॉर्मेंस करेगा और उतना अच्छा आपको पॉइंट मिलेगा। जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि ये जो मैच है इसमें 24 टीम ज्वाइन कर सकते हैं। 24 टीम का मतलब कि एक तो मैं ज्वाइन कर गया, मान लीजिए मैंने अपना 11 प्लेयर बना लिया, और मेरे अलावा जो है यहाँ पर 23 टीम और ज्वाइन करेंगे। वो 23 लोग भी अपना अपना 11 प्लेयर सेलेक्ट करेंगे, वो भी अपने नॉलेज में बहुत अच्छा अच्छा प्लेयर सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, ताकि उनको अच्छा पॉइंट मिले। क्योंकि कोई कैच लेगा, कोई विकेट लेगा, कोई रन करेगा, सबको पॉइंट मिलता है। जब पॉइंट सिस्टम में मैंने आपको दिखा दिया है, समझे। तो होता यहाँ पर क्या है कि जब मैच कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है ना, आपको आप बोलते हो ना कि कितना पॉइंट पर कितना पैसा, ऐसा नहीं होता है। कितना पॉइंट आएगा तो आपको रैंक मिलता है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग जो है आपको इनकम होता है या पैसा मिलता है। जैसे कि अब सब लोग परफॉर्मेंस करेगा, मेरा भी टीम परफॉर्म कर रहा है, बाकी तेईस लोगों का भी टीम परफॉर्म कर रहा है। जब मैच खत्म होगा, ठीक है, तो सब जितने भी टीम होंगे सबका पॉइंट कैलकुलेट होगा, ठीक है। और जब पॉइंट कैलकुलेट कैलकुलेट होगा और हमने मान लीजिए ज्वाइन किया था कौन सा, मैं आपको फिर से दिखाता हूँ। यहाँ पर मैंने फिल्टर किया हुआ था, ये वाला दो लाख वाला, ठीक है ना। तो इसमें चौबीस टीम है, ठीक है। तो अगर मैं रैंक वन आ गया, मेरा पॉइंट सबसे ज़्यादा हुआ, तो निश्चित बात है कि मैं रैंक वन आऊँगा। तो सबसे ज़्यादा पॉइंट वाला जो रैंक वन आएगा तो हमको एक लाख रुपए मिलेगा, ठीक है। और दो रैंक से लेकर ग्यारह रैंक तक, मतलब कि वो डिपेंड करता है पॉइंट्स पर, ठीक है ना, पॉइंट्स पर, तो उसको दो है दस दस हजार रुपया मिलेगा। तो टोटल टीम कितना है, चौबीस। तो एक मुझे मिल गया मान लीजिए, और दो से ग्यारह मिल गया, बाकी जो लोग बचेंगे उनको पैसा वैसा कुछ नहीं मिलेगा, कोई इनकम नहीं होगा, समझे? तो ये इसका फंडा होता है। जिस तरह से आप स्कूल में एग्जाम पास करते हो, आपका अच्छा नंबर आता है तो आपको फर्स्ट सेकंड थर्ड बोला जाता है, उसी तरह से समझे यहाँ पर रैंक मिलता है और आपको पहले से ही मालूम होता है कि कितना रैंक लाने पर आपको कितना यहाँ पर विनिंग अमाउंट मिलेगा, समझे? तो ये बात मत कहिए कि कितना पॉइंट पर कितना पैसा। आप अच्छा पॉइंट लाओगे तो आपको अच्छा रैंक मिलता है और उस रैंक पर अगर अच्छा विनिंग अमाउंट है वो आपको मिल जाएगा, उसको आप अपने बैंक में विड्रॉ कर सकते हो। अपना एक एग्जांपल दे दूं मैं आपको, यहाँ पर मैं थोड़ा सा बैक करता हूँ यहाँ से, और यहाँ देखिए माई मैसेज को क्लिक करते हैं और यहाँ पर जो है जाते हैं कंप्लीटेड में, तो हम थोड़ा आपको दिखाएं कि यहाँ पर देखिए मैंने एक मैच जीता था। ये मात्र जो है दो ही टीम थे इसमें, तो हमने इसमें जीता था, 527 पॉइंट आया था हमारा। तो इसमें जो है हमने अपना टीम बनाया था, ये मेरा टीम है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दो लोगों का ही टीम था, तो इसमें क्या है, एक वैभव जी हैं, एक हम हैं। तो क्या हुआ कि इनका 427 आया, हमारा 527 आया, तो हमको रैंक वन मिला। और इसमें रैंक वन पर जो है पैसा जो निर्धारित था वो हमको मिल गया। मतलब कि यहाँ पर जो है ना पैंतीस रुपया जो है हमने यहाँ पर जो है ना जीत लिया, समझे। तो ये इस तरह से हम मेरा रैंक अच्छा आया, पॉइंट मैंने अच्छा लाया तो हमको रैंक अच्छा मिला, रैंक अच्छा मिला तो हमको जो, जो उस पर अमाउंट डिसाइडेड था उस रैंक के ऊपर में वो हमको मिल गया। सिंपल, ये आपका तरीका हुआ जीतने का। Dream11 Training के लिए मेरा वेबसाइट है, आप इस पर आ सकते हो ट्रेनिंग के लिए। आप चाहो तो मेरे साथ ज्वाइन कर सकते हो how to join में। धन्यवाद।